नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिवानी लोहिया और आप देख रहे हैं गुरुग्राम प्लस आपका विश्वास। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि गुरुग्राम और मानेसर के चुनाव को लेकर सभी प्रशासन जो है वो काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रहा है। वार्डबंदी जो है वो की जा रही है। अभी हालांकि वार्डबंदी जो है वो पूरी तरीके से संपूर्ण जो है वो नहीं हुई है, लेकिन क्योंकि हाल ही में तीन दिन पहले जो है वार्डबंदी में कुछ जो इलाका है, जो क्षेत्र है वो बदला गया है, जिसके तहत जो वार्ड नंबर 30 है उसमें पहले भौंडसी और जो 15 कॉलोनियां थी वो आती थी, साथ में नया गांव भी जो है वो पहले जो है वार्ड नंबर 30 में आता था। लेकिन जब तीन दिन पहले उपायुक्त निशांत यादव ने जो वार्डबंदी में बदलाव किए हैं, उसके बाद नया गांव जो है वो वार्ड नंबर 31 में कर दिया गया है, जिसके बाद यहाँ पर जो क्षेत्र है उसमें एक ही आवाज़ आने लग गई है कि हमारे साथ जो है वो गलत हुआ है, क्योंकि हम वार्ड नंबर 30 में रहना, वोटों के अकॉर्डिंग हम जो है वो वार्ड नंबर 30 में रहने चाहिए थे। आप देख सकते हैं कि कितनी भारी भीड़ जो है वो यहाँ पर मौजूद है। और मैं आपको बता दूं कि पहले इनका जो क्षेत्र था वो वार्ड नंबर 30 में आता था, लेकिन अब जो है इनका क्षेत्र वार्ड नंबर 31 में आ रहा है, जिससे कि ये लोग जो है वो काफ़ी परेशान है। रोष जो है वो इनमें है। इन्होंने मीटिंग बुलाई है और आगे का क्या कुछ रणनीति जो है वो इन लोगों की रहेगी उन्हीं पर बात करेंगे। क्यों इनको दिक्कतें साम जो है वो लग रही हैं वो भी जानेंगे, क्योंकि वार्ड नंबर 30 में रही या 31 में इनको तो पार्षद मिलना है, लेकिन ऐसा क्या कारण है जो ये लोग यहाँ पर आवाज़ उठा रहे हैं, सभी पर बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आरडब्ल्यू के प्रधान जो हैं वो हमारे साथ हैं, पारस खटाना जी। पारस जी, तो सबसे पहले वार्ड नंबर 30 हो या 31 हो, पार्षद मिलना है, काम कराना है, तो परेशानी क्या है?
मैम, मैं इसके लिए बताना चाहता हूँ, ये हमारे साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ है। हमारी एक हम एक भौंडसी गांव के अंदर रहते थे, जिसके अंदर दो पंचायतें बना दी गई पिछले साल, जिसमें करीबन करीबन सौ करोड़ रुपए आता था पंचायत के अंदर। पहले पंचायत के थ्रू हमारे काम नहीं हो पा रहे थे, तो उसके लिए हमारे नेताओं ने मिलजुल कर भागा दौड़ी करके इसको वार्ड नगर निगम में लेके लेके आए। उसके बाद नगर निगम में आने के बाद हमें बड़ी खुशी हुई कि हमारे अब काम होंगे, हमारी कॉलोनियों में रोड के, सड़क सड़कों, पानी, सभी सुविधाएं मिलेंगी, बिजली की परेशानी दूर होंगी। तो इसको लेकर के हमें बहुत ज़्यादा उत्साह था उत्साह था हमारे अंदर में। और अब जिस तरीके से हम देखा जा रहा है, किसी नेता के थ्रू, एक बहुत बड़े किसी नेता का हाथ लगता है मुझे इसमें, जो हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। हमें वार्ड नंबर तीस से हटा करके वार्ड नंबर इकतीस में डाल दिया, जो कि वार्ड नंबर इकतीस मोंडई गांव दिल्ली बॉर्डर से लेकर के फरीदाबाद से लेकर के यहाँ तक लगता है, जबकि हम इस वार्ड में जानते ही नहीं किसी को भी, तो कौन नेता आकर के हमारे बीच में यहाँ पे काम करेगा?
बिल्कुल। अब मैं सबसे पहले जैसा कि सवाल आ रहे थे कि ये लोग विरोध जो है वो क्यों कर रहे हैं, इनको तो वार्ड नंबर 30 में भी जो है अपना पार्षद मिलेगा और 31 में भी, लेकिन अहम बात यह है क्योंकि ये वार्ड नंबर 30 में उठने वाले जो पार्षद उम्मीदवार हैं उनको नहीं जानते हैं, मैदान में उतरने वाले उम्मीदवारों को नहीं जानते हैं, तो ये ये चयन बहुत, जो चयन करना ये बहुत मुश्किल है कि कौन सा पार्षद जो है किसको वोट देने से हमारे जो काम है वो सक्षम हो पाएंगे, और अगर गलत पार्षद बन जाता है तो उसके बाद हमें काफ़ी परेशानियों का जो है वो सामना करना पड़ सकता है। और भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। सर, आप क्या कहेंगे, परेशानियां जो हैं वो हैं, लेकिन पार्षद तो बनना ही है, तो उनमें से क्यों ना कोई एक चुन लिया जाए और आगे की क्या रणनीति रहने वाली है अगर इसी तरीके से वार्डबंदी रही तो?
एक्चुअल में क्या है, हमारे जो भौंसी जो एरिया है और पूरी भौंसी की ही ज़मीन है, तो अगर हमारे पूरे जो कॉलोनी के आसपास के जो पार्षद होगा वही काम कर सकता है, ना कि ग्वालपहाड़ी से आके कोई का, काम कर पाएगा। अगर हमें कोई साइन कराने हैं पार्षद से ग्वालपहाड़ी जाएंगे तो हमें लगेंगे डेढ़ घंटा लगता है, हम वहाँ काम नहीं करा सकते। तो हमारी पूरी वाटिका कुंज की जो जनता है यही चाह रही है कि हम जो है वार्ड नंबर तीस में रहनी चाहिए, यही हमारी पूरी मांग है।
बिल्कुल, वाटिका कुंज के जो लोग हैं वो साफ तौर पर यही चाहते हैं कि हमारा जो वार्ड पार्षद है वो हमारे एरिए का ही होना चाहिए, चाहे वो भौंसी का हो, चाहे वो जो पंद्रह कॉलोनीज़ हैं उसमें से हो, चाहे वो नए गांव में से हो, तो उसी में से जो है ये लोग चाहते हैं कि हमारा पार्षद हो। अगर दूर का हमारा पार्षद बनता है तो हमारे लिए जो है बेहद परेशानी होगी, तो वो हमारा सबसे अहम बात कि हम उसका चयन नहीं कर पाएंगे, और दूसरी अहम बात कि हम उससे कोई काम कराने के लिए जाएंगे तो हमें बहुत दूर जाना पड़ेगा। और भी तमाम लोग जो है वो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ सुरज्ञान जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सुरज्ञान जी, देखिए अब वार्डबंदी हो गई है, हालांकि पंद्रह दिन का जो समय है वो ऑब्जेक्शन के लिए आप लोगों के लिए रखा गया है, तो किस तरीके से आप लोगों की रणनीति रहने वाली है और कोशिश रहने वाली है?
जी देखिए, निश्चित तौर पर जितनी भी हमारी ये कॉलोनियाँ हैं, नया गांव है, इनके साथ बहुत बड़ा भेदभाव ये किया गया है। और पिछले दो साल से तो यहाँ पर नगर निगम को बड़ी भरकस प्रयासों से हमने कोशिश करके नगर निगम मिला इस क्षेत्र को। पाँच साल तक ग्राम पंचायत नया गांव ने भरकस प्रयास किए गए, यहाँ पर काम नहीं हो पाए। एक ही चीज़ कह करके कि ये कॉलोनियाँ हैं, कॉलोनियाँ में काम नहीं हो सकते जिला प्रशासन ने। चलो नगर निगम आ गया। अब नगर निगम आने के बाद में इतना बड़ा भेदभाव इन कॉलोनियों के साथ किया जा रहा है। अपना वाटिका कुंज, नया गांव, कृष्णा कुंज और भी अन्य कॉलोनी है जो कि क्लियर अभी पारदर्शिता से सर्टिफाइड कॉपी मिलेगी तब पता चलेगा। तो इस तरीके से बहुत बड़ा भेदभाव ये कॉलोनियों के साथ किया गया है। कल को ये क्षेत्र इकतीस नंबर जो वार्ड है यहाँ से ग्वाल पहाड़ी तक लगा हुआ है। अगर कल को ग्वाल पहाड़ी का कोई जनप्रतिनिधि जीत जाता है तो पंद्रह सोलह बीस किलोमीटर तक ये लोग कैसे जाएंगे वहाँ पे, और वो यहाँ क्यों विकास कार्य कराएगा? बीच में आरटीसी भी आ जाती है, इतना लंबा क्षेत्र है। तो इन कॉलोनियों के साथ बहुत बड़ा भेदभाव किया गया है। मेरा जिला प्रशासन से एक ही अनुरोध है कि इन कॉलोनियों को भौंडसी क्षेत्र में रखा जाए। जो पहले वार्ड बना था तीस नंबर, बहुत सही बना था और सभी लोग खुश थे उससे। और दूसरी बात मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि ये जो ग्राम पंचायत नया गांव में जितनी भी कॉलोनियाँ आती हैं, इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को अस्सी परसेंट वो दे, वोट दे करके जिताया था। हमेशा बीजेपी को ही सपोर्ट किया है और बीजेपी के यहाँ पर आरएसएस के भाई भी हमारे
आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है साफ तौर पर लोगों का यही कहना है कि अगर पार्षद जो है वो बन जाता है दूसरे एरिए का, यानी कि इकतीस में जाने के बाद इन लोगों के जो कार्य है, पहले ही जो है जब पंचायत थी तो कार्य नहीं हो पाए, लेकिन अगर अब भी जो है उनको पार्षद किसी दूसरे क्षेत्र का मिल जाता है तो इनके लिए जी का जंजाल जो है वो होने वाला है। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि सिर्फ और सिर्फ अब पंद्रह दिन का समय है जिसमें से चार दिन जा चुके हैं, ग्यारह दिन का समय है, ऑब्जेक्शंस लगाने होंगे जिसके बाद जो है वार्डबंदी में थोड़े बदलाव किए जा सकते हैं। तो उपायुक्त निशांत यादव जी से क्या कुछ दरख्वास्त जो है वो आप लोगों की रहने वाली है?
उपायुक्त निशांत यादव जी से हमारा यही कहना है कि जो ये भेदभाव हमारी कॉलोनियों के साथ हुआ है, जो यहाँ के हमारे जो लोग हैं, अब जिस हिसाब से इन्हें कॉलोनियों को दो हिस्से में बांट दिया है। ये बोल रहे हैं कि भाई मारुति कुंज से रोड से इस तरफ का तो रहेगा इकतीस में, इधर बत्तीस में रहेगा। तो ये जो हमारे तीस और इकतीस में जो रहेगा, जो ये हमारे कॉलोनियों का विकास होगा तो किस हिसाब से होगा? ये सीवर कहाँ जुड़ेंगे? बाद में लड़ाई क्या होगी? तीस नंबर वार्ड का तो बोलेगा कि भाई इसका सीवर इधर जाना चाहिए, इकतीस वाला बोलेगा इधर जाना चाहिए। अगर कोई बहुत दूर का बन गया तो ये लोग कैसे जाके वहां जाके साइन कराएंगे?
जी।
घाटा ग्वाल पहाड़ी उधर जब जाएंगे तो हमें बादशाहपुर से क्रॉस होके उधर जाना पड़ता है, इतनी दूर जाके हमें साइन कराने पड़ेंगे।
बिल्कुल।
हम ये चाहते हैं जिला प्रशासन से कि हमारा वार्ड तीस ही रहना चाहिए। जब पहले ही वा-, वार्ड में जो हमारा इकतीस वार्ड है उसमें पहले ही वोट तेईस चौबीस हज़ार है और इधर है सत्रह अठारह हज़ार, फिर इस वार्ड में और कम वोट करने की क्या ज़रूरत है और उसमें वोट बढ़ाने की ज़रूरत क्या है?
बिल्कुल, वार्ड
या तो इनको बराबर किया जाए।
बिल्कुल, यहाँ पर जो वोटों का आंकड़ा है वो भी जो है यहाँ अमित भड़ाना ने बताया है। मैं आपको बता दूं कि जितनी भी यहाँ पर जनता आपको दिखाई दे रही है, ये साफ तौर पर जो है ये कह रही है कि ये लोग जो है वार्ड नंबर 30 में ही रहना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि इनका जो विकास है वो वार्ड नंबर 30 का पार्षद ही जो है वो करे, ताकि इन लोगों को बाहर जो दूर का पार्षद है उसके जो दूर का पार्षद जो है, क्योंकि इनको ल-, इनका कहना है कि दूर का पार्षद अगर बनेगा तो हम लोग किस तरीके से विकास करवा पाएंगे। ये बात बिल्कुल इनकी ठीक है कि अगर दूसरे क्षेत्र का नंबर वन पॉइंट बनता है कि अगर दूसरे क्षेत्र का कोई भी पार्षद बनता है तो इन लोगों को काफ़ी परेशानियां, बल्कि भारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि अगर ये लोग इस क्षेत्र में रहते हैं तो वो उन लोगों के जो क्षेत्र है वहाँ के लोगों से चयन कैसे कर पाएंगे और ये अपने मत का इस्तेमाल किस तरीके से कर पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। तो हम भी जो है यही कहेंगे उपायुक्त निशांत यादव से कि इन लोगों की दरख्वास्त को जो है वो सुना जाए और साथ ही जो, अ, वार्डबंदी है उसमें फिर से बदलाव करते हुए इनका जो क्षेत्र वाटिका कुंज, कृष्णा कुंज, साथ ही नया गांव जो है वो वापस वार्ड नंबर 30 में ही रख दिया जाए। अब देखने वाली बात ये होगी कि जब ऑब्जेक्शंस लगने के बाद निशांत यादव जो है क्या, अ, वार्डबंदी में बदलाव करते हैं और क्या इन लोगों का जो सपना है वार्ड नंबर 30 में रहने का वो पूरा होता है या फिर नहीं। धन्यवाद।
गुरुग्राम की हर छोटी बड़ी खबर के लिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें गुरुग्राम प्लस और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप हमें कॉल और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है nine six four three one zero seven six double zero.